हेलो बच्चों, नमस्कार। मैं पंकज आप सभी का स्वागत करता हूं नालंदा के इस ऑनलाइन क्लासेस में। और आप सबको पता है कि जीएस की क्लासें मेरे द्वारा इस चैनल पर कराई जा रही हैं। तो आज की जो क्लास होगी वो थोड़ी की ना होकर, आज की जो क्लास है वो थोड़ी की ना होकर एक छोटे से प्रैक्टिस सेट की होने वाली है। तो प्रैक्टिस सेट आपके जैसे आगामी परीक्षाएँ आ रही हैं, आगामी जो परीक्षाएँ जैसे यूपी पुलिस की है, रेलवे की है, बैंक की है, या किसी भी प्रकार का कोई भी आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम है और जिसमें बच्चे जीएस पूछी जाती है, तो उसी को देखते हुए इस प्रैक्टिस सेट को आज हम स्टार्ट करेंगे, है ना। जैसे सामान्य ज्ञान में अगर हम बात करें, अगर सामान्य ज्ञान में हम बात करते हैं जैसे भारतीय इतिहास, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान, सभी के इसमें आपको प्रश्न मिलने वाले हैं। तो आज की कहानी, आज की क्लास की शुरुआत करते हैं एक छोटे से प्रश्न के साथ और फिर लगातार प्रश्नों को हल करते चलेंगे। ये कहानी यानी ये प्रैक्टिस सेट आपका रेगुलर चलता रहेगा। तो आज का पहला जो प्रश्न है उस प्रश्न को आपको हल करना है, पढ़ना है और क्या पूछ रहा है प्रश्न में उसका जवाब आपको देना है। तो क्या कह रहा है पहला प्रश्न, इनमें से किसने कहा कि कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है? ठीक है, क्या कह रहा है कि कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है। इस प्रश्न को आपको हल करना है और आंसर इसका देना है। तो ध्यान से सुनना। ऑप्शन में दिए गए हैं महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय, दादा भाई नौरोजी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। प्रश्न को तो आपने पढ़ा, लेकिन ध्यान से सुनना। सबसे पहले प्रश्न को पढ़ लिया, अगर आपको इनमें से आंसर नहीं समझ में आ रहा तो आप ये देखो कि आप किस किस ऑप्शन को काट सकते हो। तो मैंने कहा कि ये करा कि कांग्रेस लॉर्ड डफरिन के दिमाग की उपज है। तो उपज का मतलब जिस समय ये कांग्रेस बनी होगी, तो कांग्रेस कब बनी थी? अठारह में। कब बनी है? अठारह में। अगर अठारह बनी है तो इन चारों में से उस समय कौन सक्रिय होंगे? क्या महात्मा गांधी सक्रिय होंगे? तो आप कहोगे महात्मा गांधी तो 1917 में भारत में अपना पहला ये कह सकते हैं आंदोलन लेकर आते हैं, यानी चंपारण सत्याग्रह करते हैं। तो महात्मा गांधी तो उस समय सक्रिय नहीं होंगे। क्या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर होंगे? आप कहोगे नहीं। ये तो हमें ज़्यादातर गोलमेज सम्मेलन से इनकी शुरुआत दिखती है या जब साइमन कमीशन के आसपास इनकी शुरुआत हमें दिखती है। क्या लाला लाजपत राय और दादा भाई नौरोजी? हाँ, इन दोनों में से कोई एक आंसर हो सकता है, या तो लाला लाजपत राय या दादा भाई नौरोजी। तो आप कहोगे इसका जो सही आंसर होगा वो होगा लाला लाजपत राय। क्या होगा बच्चे? लाला लाजपत राय। क्या और भी प्रश्न बन सकते हैं लाला लाजपत राय से? तो आप कहोगे हाँ, प्रश्न और भी पूछे जाते हैं लाला लाजपत राय के बारे में। जैसे अगर मैं बात करूं लाला लाजपत राय से, आपसे पूछा जाएगा बताओ पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? पंजाब केसरी, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो आप क्या कहोगे? इन्हें कहा जाता है पंजाब केसरी। किसको? लाला लाजपत राय को। आपसे पूछा जाएगा पीएनबी की स्थापना, पीएनबी की स्थापना, तो आप बताओगे कौन? लाला लाजपत राय। आपसे पूछा जाएगा लाहौर में, लाहौर में साइमन कमीशन, लाहौर में Simon commission, Simon commission, Simon commission का विरोध, साइमन कमीशन का विरोध करने के कारण, करने के कारण घायल कौन हुए थे? आपसे पूछेगा घायल, और उसके बाद इनकी मृत्यु भी हो गई थी। घायल कौन हुए थे? तो यही है वो कौन बच्चे, आप बताओगे लाला लाजपत राय। घायल कौन हुए? तो आप बताओगे कौन? लाला लाजपत राय। देखो क्या प्रश्न बनेंगे लाला लाजपत राय से। पंजाब केसरी ने कहा जाता है, पीएनबी की स्थापना, लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध कर रहे हैं, सांडर्स ने आदेश दिया, लाठी चार्ज करवाई गई और लाला लाजपत राय क्या हुए? घायल हो गए। और क्या पूछा जाएगा कि ये पूछा जाएगा आपसे, बताओ लाला लाजपत राय के बारे में कि जब लाला लाजपत राय की मृत्यु होगी, ठीक, जब लाला लाजपत राय की मृत्यु होगी उसके बाद सांडर्स की हत्या, जिसने आदेश दिया था वो सांडर्स की हत्या किसके द्वारा करवाई गई? सांडर्स की हत्या किस किसने करी थी? तो आप बताओ इसमें प्रमुख भूमिका थी किसकी? भगत सिंह की। प्रमुख भूमिका रही भगत सिंह, राजगुरु, राजगुरु और सुखदेव, और सुखदेव, और सुखदेव। ध्यान से सुनना है ना। क्या क्या पंजाब केसरी ने कहा जाता है, पीएनबी की स्थापना इन्हीं के द्वारा, लाहौर में साइमन कमीशन का विरोध कर रहे हैं। कब पहुंचता है भारत में? 1928 में साइमन कमीशन पहुंचता है, है ना। अगर पूछ ले साइमन कमीशन भारत कब आया तो आप बताओगे 1928 में। कब? 1928 में। उसका विरोध कौन कर रहे हैं? लाला लाजपत राय। ठीक, तो घायल कौन हुए थे? लाला लाजपत राय। उनके बाद मृत्यु होगी। तो सांडर्स की हत्या है ना, प्रमुख भूमिका में ये रहे भगत सिंह, गोली मारकर हत्या कर दी गई राजगुरु और सुखदेव के द्वारा। और क्या पूछेगा? एक प्रश्न पूछा जाएगा लॉर्ड डफरिन से। लॉर्ड डफरिन क्या प्रश्न पूछा जाता है? तो आपको ये बताना है कांग्रेस की स्थापना होती है 28 दिसंबर, 28 दिसंबर, 28 दिसंबर अट्ठारह सौ पिचासी, अट्ठारह सौ पिचासी में। तो आपको बताना है उस समय गवर्नर जनरल कौन थे? गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो कौन थे? तो आप बताओगे लॉर्ड डफरिन ही थे। जिस समय कांग्रेस की क्या होती है, स्थापना होती है। तो उपज की बात यही तो है, उसी समय कोई कह रहा होगा कि तो इधर ये तो लॉर्ड डफरिन के दिमाग की क्या है, उपज है। तो किसके बारे में बात चल रही है? लाला लाजपत राय के बारे में। और क्या पूछ सकता है? दादा भाई नौरोजी को। दादा भाई नौरोजी से एक प्रश्न बन सकता है, भारत के वयोवृद्ध पुरुष किसको कहा जाता? भारतीय वयोवृद्ध पुरुष किनको कहा गया है? तो आप बताओगे इन्हीं को कहा जाता, ओल्ड मैन ऑफ इंडिया, है ना, दादा भाई नौरोजी को। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर से क्या प्रश्न बन सकता है? जैसे आर्टिकल 32 का बहुत अच्छा प्रश्न बनता है, आर्टिकल 32 का क्या प्रश्न बनता है? इन्होंने इसको क्या कहा है? संविधान की आत्मा कहा है। संविधान की आत्मा, संविधान की आत्मा कहा गया है किसके द्वारा? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा। किसको कहा गया है? तो आप बताओगे किसको, है ना, आर्टिकल 32 को संविधान की आत्मा, संविधान की आत्मा। ठीक है, और देखना जरा, मैं और प्रश्न बताता हूँ इसी में से। अगर आपसे पूछ ले कांग्रेस की स्थापना के बारे में, कांग्रेस की स्थापना जैसे मैंने अभी लिखी है, स्थापना, स्थापना कब होती है कांग्रेस की, तो आप बताओगे 28 दिसंबर, 28 दिसंबर अट्ठारह किसके द्वारा करी गई थी, तो आप ये बोलोगे ए ओ ह्यूम के द्वारा, ए ओ ह्यूम के द्वारा स्थापना करी गई थी। कहाँ, तो आप बताओगे इसकी जो स्थापना होती है, इसका जो पहला अधिवेशन होता है, ऐसे ही पूछ सकता है, पहला अधिवेशन, पहला अधिवेशन कहाँ होता है, पहला अधिवेशन, तो आप ये कहोगे पहला अधिवेशन होता है कहाँ पर, मुंबई में। आज का मुंबई, उस समय का मुंबई, मुंबई में। ठीक, मैंने कहा कि स्थापना अगर आपसे पूछे तो आप कहोगे ए ओ ह्यूम के द्वारा, अगर आपसे पूछे पहला अधिवेशन कहाँ हुआ तो आप कहोगे मुंबई के अंदर। दूसरी बात, कब हुआ ये, तो आप ये कहोगे अट्ठारह में। कब? अट्ठारह में। पहले अधिवेशन में, पहले अधिवेशन में कितने व्यक्ति शामिल थे, तो आप कहोगे बहत्तर। कितने? सेवेंटी टू लोग शामिल थे। अगर ऐसे भी पूछ ले कि बताओ सेवेंटी टू में से सबसे अधिक कहाँ से आए थे, तो आप बताओगे ये अधिवेशन हो कहाँ रहा है, मुंबई में। तो आप ये कहोगे सबसे अधिक जो आए थे वो मुंबई से आए थे। कहाँ से? मुंबई से। तो थर्टी एट है ना जो व्यक्ति थे, थर्टी एट जो इसके सदस्य थे वो कहाँ से थे? मुंबई से। अगर पूछ ले मद्रास से कितने आए थे, तो दूसरे नंबर से आते हैं बच्चे कहाँ से? मद्रास से। मद्रास से कितने आते हैं, तो मद्रास से आते हैं इक्कीस, ट्वेंटी वन। ठीक, अब जैसे आप यूपी पुलिस का पेपर देने वाले हो या आने वाला जो आपका पेपर है वो यूपी पुलिस का है, तो आपसे एक प्रश्न पूछ सकता है बच्चे कि आपको ये बताना है कि बताओ अवध से कितने थे। अवध से पहले हम बात कर रहे हैं किसके बच्चे, जो पहला अधिवेशन हुआ था जिसमें बहत्तर लोग शामिल थे, तो आपको बताना है अवध से कितने थे। किससे? अवध से। तो अवध से कितने थे? सात। अगर आपसे पूछ ले बंगाल, बंगाल और प्लस सात में पंजाब, पंजाब यहाँ से कितने लोग थे, तो आप बताओगे यहाँ से दोनों से तीन और प्लस तीन थे, तो टोटल कितने हो गए? छः। तो छः ये हैं, सात ये हैं, तेरह और इक्कीस ये हैं और अड़तीस ये हैं। जब आप इन सबको जोड़ोगे तो आप नज़र, आपको नज़र आएगा कितने होंगे, बहत्तर। सात छः तेरह, एक चौदह, आठ चार बारह, है ना। तो यहाँ लिखोगे आप बाईस को दो, हाथ चले दो, दो तीन पाँच और दो सात, कितने हो गए बच्चे? बहत्तर। बहत्तर सदस्य थे, जिनमें से मुंबई में सबसे अधिक थे अड़तीस, मद्रास में इक्कीस, अवध से सात, बंगाल प्लस पंजाब से तीन तीन, यानी कि टोटल मैंने छः लिख दिए एक साथ। तो बहत्तर सदस्य थे जब पहला अधिवेशन हुआ था। और पहला अधिवेशन कहाँ? मुंबई में। स्थापना किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा। और आपसे पूछेगा एक प्रश्न कि बताओ अध्यक्ष कौन थे उस समय पर। अध्यक्ष आपको बताना है कि उस समय पर अध्यक्ष कौन थे, तो आप क्या बताओगे उस समय पर अध्यक्ष। अगर आपसे अध्यक्ष पूछ लिया जाए कि पहला जो अधिवेशन हुआ उसके अध्यक्ष कौन थे, तो आप बताओगे उनके अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। व्योमेश चंद्र बनर्जी पहले अध्यक्ष थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। क्या इसके और भी सम्मेलन हुए हैं? हाँ, और भी सम्मेलन हुए हैं। क्या आपसे और भी पूछे जाएंगे? और भी पूछे जाएंगे। पहला पहला वाला सुने ध्यान से। पहला वाला स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी ए ओ ह्यूम के द्वारा। दूसरा प्रश्न, पहला अधिवेशन मुंबई में। ये बताओ टोटल कितने व्यक्ति शामिल थे? बहत्तर। जो इसके सदस्य थे बहत्तर, जिनमें से इसके अध्यक्ष बनाए गए व्योमेश चंद्र बनर्जी। आपसे पूछेगा मुंबई से कितने थे? अड़तीस, मद्रास से इक्कीस, अवध से पूछा जाएगा यूपी पुलिस के पेपर में सात, और आपसे पूछेगा बंगाल और पंजाब से कितने थे? छः, टोटल बहत्तर। और क्या पूछा जाएगा ये बताओ। हम बात करते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। तो पहले भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ना होकर यहाँ क्या लिखा था बच्चे? संघ लिखा हुआ था, संघ। पहले इसका नाम संघ रखा गया, भारतीय राष्ट्रीय संघ। ठीक, ध्यान से सुनना, प्रश्न है क्या? संघ था। संघ के स्थान पर कांग्रेस किसके कहने पर रखा गया? प्रश्न आएगा कि बताओ कांग्रेस किसके कहने पर रखा गया, तो आप बताओगे कांग्रेस किसके कहने पर रखा गया बच्चे? तो आप कहोगे दादा भाई नौरोजी के द्वारा, है ना, दादा भाई, दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी के कहने पर इसका नाम क्या रखा गया? संघ के स्थान पर कांग्रेस रखा गया। क्या रखा गया? कांग्रेस। इसका नाम रखा गया बच्चे क्या? कांग्रेस। तो एक बार इसे सही लिख लें, कांग्रेस। क्या नाम रखा गया? कांग्रेस। क्या नाम रखा गया इसका? कांग्रेस। यानी संघ के स्थान पर क्या रखा गया? कांग्रेस। किसके कहने पर? दादा भाई नौरोजी के कहने पर। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। और आपसे प्रश्न पूछा जाएगा इसी में, 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी में होगा ए होम के द्वारा। तो ये जो मुंबई में अधिवेशन हुआ है, ये मुंबई में अधिवेशन पहला मुंबई में हुआ है। होना कहाँ था बच्चे? ये पहले पुणे में। कहाँ होना था? पुणे में होना था, लेकिन इसे हटा दिया गया। क्यों? क्यों हटा दिया गया? क्योंकि यहाँ फैल गया था बच्चे क्या? प्लेग। ऐसे भी प्रश्न पूछा गया है, ऐसे भी प्रश्न पूछा गया है कि ये बताओ मुंबई में पहला अधिवेशन हुआ कहाँ? मुंबई में पहला अधिवेशन हुआ। तो मुंबई में अधिवेशन इससे पहले कहाँ होना था? मुंबई से पहले तो पुणे में होना था, जिसे हटा दिया गया और हटाकर कहाँ रखा गया बच्चे? मुंबई में। तो आप बताओगे कितने सदस्य थे? बहत्तर सदस्य थे। अध्यक्ष कौन था? व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। बहत्तर टोटल सदस्य हैं। कहाँ कहाँ से आए हैं ये मैंने आपके सामने लिख दिया। इसका नाम पहले भारतीय राष्ट्रीय संघ था, संघ के स्थान पर कांग्रेस रखा गया। किसके द्वारा? दादा भाई नौरोजी के द्वारा। आगे देखो, आगे क्या प्रश्न बन सकता है? आगे प्रश्न बन सकता है आपसे, है ना। और क्या बनेगा दूसरा? अगर हम दूसरे की बात करते हैं, सेकंड, सेकंड अधिवेशन कहाँ होता है? दूसरा अधिवेशन, दूसरा अधिवेशन भी मोस्ट है, अगले ही साल छियासी में, है ना, अट्ठारह में। अधिवेशन होता है कहाँ? कलकत्ता में। कहाँ होता है? कलकत्ता में। अधिवेशन कहाँ होता है? कलकत्ता में। और कौन अध्यक्ष बनते हैं? इसके ध्यान से सुनना, इसके अध्यक्ष बनते हैं दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी। तीसरा थर्ड, अगर थर्ड अधिवेशन की बात करते हैं तो थर्ड होता है अठारह सौ सतासी में। अठारह सौ सतासी में। ये कहाँ होता है? ये होता है मद्रास के अंदर, जो आज का चेन्नई है उसी मद्रास के अंदर। इसके जो अध्यक्ष बनते हैं वो आपको ध्यान से सुनना है, वो बनते हैं बदरुद्दीन तैयबजी। बदरुद्दीन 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 तैयबजी, है ना। बदरुद्दीन कौन बनते हैं? तैयबजी। आता इनसे भी प्रश्न, क्या प्रश्न बनता है? बदरुद्दीन तैयबजी से प्रश्न बनता है कि पहले मुस्लिम बताओ जो कांग्रेस के बच्चे, पहले मुस्लिम जो कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं, पहले मुस्लिम, पहले कौन है? ये मुस्लिम है। आपको याद रखना पहले मुस्लिम कौन है? बदरुद्दीन तैयबजी। कौन है? बदरुद्दीन तैयबजी। फोर्थ देखें, फोर्थ से भी एक प्रश्न बनेगा। फोर्थ, फोर्थ हुआ कब? अठारह सौ अट्ठासी में। अठारह सौ अट्ठासी में। तो पहला कहाँ हुआ था? मुंबई, दूसरा कलकत्ता, तीसरा मद्रास, चौथा कहाँ होने वाला है? अपने प्रयागराज में। प्रयागराज में। इसके अध्यक्ष कौन थे प्रयागराज में? तो आप बताओगे इसके, आप क्रम से लिख लेना है ना, जगह नहीं है उस हिसाब से मैं लिख रहा हूँ। प्रयागराज में इसके अध्यक्ष थे जॉर्ज, जॉर्ज यूले। इसके अध्यक्ष कौन थे? जॉर्ज यूले थे। क्या इनसे भी प्रश्न बनेगा? हाँ, इनसे भी प्रश्न बनेगा। क्या प्रश्न आएगा? तो पहले अंग्रेज है ये, कौन है? पहले अंग्रेज, पहले अंग्रेज, पहले अंग्रेज हैं। कौन है? पहले अंग्रेज। ठीक, पहले क्या है? ये अंग्रेज है। आ रही बात समझ में नहीं आ रही? क्या क्या प्रश्न बन सकते हैं? देखो दोबारा प्रश्न बन सकता है कि स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी एओन ह्यूम के द्वारा, पुणे में प्लेग फैला, मुंबई में अधिवेशन करवाया गया, पहले पुणे में होना था अठारह सौ पिचासी में, अड़तीस मुंबई से आए थे, मद्रास से 21, अवध से सात, बंगाल पंजाब से तीन तीन, यानी टोटल छः। अध्यक्ष बनाए गए व्योमेश चंद्र बनर्जी, अध्यक्ष बनाए गए व्योमेश चंद्र बनर्जी। दूसरा हुआ कलकत्ता में जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। तीसरा हुआ मद्रास में जो बदरुद्दीन तैयबजी उसके अध्यक्ष थे। चौथा हुआ अठारह सौ अट्ठासी में प्रयागराज में, है ना। इससे पूछा जाएगा कि इसमें जॉर्ज यूले थे जो पहले अंग्रेज थे और बदरुद्दीन तैयबजी पहले क्या थे? मुस्लिम थे। क्या और भी अध्यक्ष और भी हमें इसके अधिवेशन याद रखने तो और बहुत पूछे जाते हैं। जब हम कांग्रेस के बारे में पढ़ेंगे तो हम इसके अधिवेशन के बारे में पढ़ेंगे। जैसे अठारह सौ छियानवे का बहुत मोस्ट आता है, अठारह सौ छियानवे, फिर उन्नीस सौ छः, उन्नीस सौ सात, उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ ग्यारह का भी, ये सबसे ज़्यादा मोस्ट होते हैं। ठीक है, तो आगे कहानी जब आगे हम पूरे कांग्रेस के बारे में पढ़ेंगे तो इसके बारे में हम चर्चा करते रहेंगे। तो अगला प्रश्न देखते हैं, अगला प्रश्न क्या कहना चाहता। अगला प्रश्न आप देखना ध्यान से, अगला प्रश्न क्या कहना चाहता, अगला प्रश्न क्या कहता।
अगले प्रश्न में क्या कहा गया है, है ना, इनकस है बच्चे, ये गलत लिखा हुआ थोड़ा सा, इसमें आप देख लेना, ये जो लिखा है ये दुनकस नहीं होकर ये इनकस लिखा हुआ, इनकस, ये लिखा हुआ है इनकस, इनकस, इनकस अस्थि मज्जा मनुष्य नहीं, गलत लिखा हुआ, इनकस अस्थि मनुष्य के किस अंग में पाई जाती है? प्रश्न ये है इनकस अस्थि मनुष्य के किस अंग में पाई जाती है? ऑप्शन में देख लें एक बार, फेशियल, ये फेसफल नहीं है बच्चे, ये है फेशियल, फेशियल, कपाल, कर्ण या पैर में। इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है। ये साइंस का प्रश्न है, जीव विज्ञान का। प्रश्न कह रहा है कि इनकस अस्थि मनुष्य के किस अंग में पाई जाती है, तो आपको बताना है फेशियल में, कपाल में, कहाँ पाई जाती है, आपको ये बताना। ऑप्शन में आपको देख रहे होंगे, ऑप्शन में तो चार हैं, तो इसका सही आंसर होगा बच्चे कर्ण। कर्ण मतलब ये कान दे रखे हैं, क्या कान कहाँ पाई जाती है? ये कान में पाई जाती है। देखो अगर हम कान की बात करते हैं तो कान में तीन प्रमुख अस्थि होती हैं, तीन प्रमुख। एक तो होती है इनकस, एक होती है इनकस, एक होती है अगर मैं बात करूं मैलियस, एक होती है मैलियस, एक होती है मैलियस और एक होती है स्टेपिज, एक होती है स्टेपिज, एक होती है स्टेपिज, एक होती है स्टेपिज। ठीक, अगर मैं बात करता हूँ इनकस एक कान में एक, तो दोनों कानों में कितनी होंगी? तो आप बताओगे दोनों कानों में होंगी दो। अगर मैं कहूँ मैलियस, ये भी दोनों कानों में कितनी होंगी? दो। और स्टेपिज भी कितनी होंगी? दोनों कानों में दो होंगी। स्टेपिज से प्रश्न बनता है सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है? सबसे छोटी अस्थि, सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है? सबसे छोटी अस्थि, तो आप बताओगे सबसे छोटी अस्थि ही कौन सी होती है? कान की स्टेपिज। तो ध्यान से सुनना, इनकस से प्रश्न बनता है बार बार कि इनकस, मैलियस और स्टेपिज कहाँ की अस्थि है, तो आप ये कहोगे ये हमारे कान की अस्थि है। कहाँ की? कान की अस्थि है। देखो ध्यान से सुनना, अगर आपसे पूछ ले फेशियल में कितनी अस्थि होती है, हमारे चेहरे में कितनी होती है, तो आप बताओगे फोर्टीन अस्थि होती है। कितनी? चौदह अस्थि होती है। कपाल में कितनी होती हैं, तो आप कहोगे कपाल में होती हैं आठ। अगर आपसे पूछ ले एक पैर में कितनी होती हैं, तीस, और दोनों पैरों में कितनी होती हैं, तो आप बताओगे तीस और तीस, है ना, टोटल होती है साठ दोनों पैरों में। जैसे दोनों पैरों में साठ, ऐसे ही दोनों हाथों में भी साठ होती हैं। देखो चलो मैं बांट कर बताता हूँ कैसे कैसे अस्थियाँ बटी होती हैं। अगर हम बात करते हैं बच्चे मानव कंकाल की, किसकी? मानव कंकाल की। अगर हम मानव कंकाल की बात करते हैं, मानव कंकाल, तो आपको बताना है एक वयस्क व्यक्ति में, वयस्क व्यक्ति में दो सौ छह अस्थि होती हैं। अगर हम बच्चों की बात करते हैं तो कितनी होती हैं? तीन सौ। तीन सौ होती हैं बच्चों में। छोटे बच्चों में कितनी होती हैं? कितनी? तीन सौ। बच्चों में कितनी होती हैं? तीन सौ। ध्यान से सुनना, कितनी होती हैं? तीन सौ होती हैं। बच्चों में कितनी होती हैं? तीन सौ। बच्चों में होती हैं तीन सौ। तो इस मानव कंकाल को कितने भागों में बांटा जाता है? तो आप कहोगे दो भागों में बांटा जाता है। इस प्रकार एक होता है अक्षीय कंकाल और एक होता है उपांग कंकाल। ध्यान से सुनना, एक होता है अक्षीय कंकाल, एक होता है अक्षीय कंकाल, एक होता है अक्षीय कंकाल और एक होता है उपांग कंकाल, एक होता है उपांग कंकाल, एक होता है उपांग कंकाल। तो अगर 206 अस्थि की बात करते हैं तो 80 होती हैं किसमें? अक्षय कंकाल में। और उपांग कंकाल में कितनी होती हैं? तो आप बताओगे 126 होती है, 126। अब देखो उपांग कंकाल में अगर मैं बात करूँ कि जैसे मेरा हाथ है, इस वाले हाथ और इस वाले हाथ और दोनों पैरों को अलग कर दिया जाए, दोनों हाथों को दोनों पैरों को अलग कर दिया जाए तो बचा हुआ जो भाग होता है वो मेरा अक्षय कंकाल रह जाता है। क्या? अक्षय कंकाल। मतलब इस अक्षय कंकाल में क्या क्या है? तो सबसे पहला आपको नजर आ रहा होगा खोपड़ी। क्या? खोपड़ी। खोपड़ी, खोपड़ी के बाद आप कहोगे पसलियाँ होती हैं। क्या होती हैं? पसलियाँ। क्या होती हैं? पसलियाँ होती हैं। पसलियों के बाद हमारी रीढ़ होती है। क्या होती है? रीढ़। रीढ़ को क्या कहते हैं? मेरुदंड कहते हैं। क्या कहते हैं? मेरुदंड। एक हमारी उरोस्थि की अस्थि होती है। कौन सी? उरोस्थि की। एक हमारी उरोस्थि की अस्थि होती है, उरोस्थि। क्या बोल रहा हूँ मैं? उरोस्थि। तो अगर आप बात करें खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती हैं तो आप कहोगे खोपड़ी में होती हैं ट्वेंटी नाइन। पसलियाँ कितनी होती हैं? Twenty four. मेरुदंड आपसे पूछ ले तो कितनी होती हैं? ट्वेंटी सिक्स। और उरस्थि कितनी होती हैं? एक। जब इन सबको आप जोड़ोगे तो ये अस्सी अस्थियाँ होती है। मतलब हमारा जो अक्षय कंकाल है वो अक्षय कंकाल इन चारों से मिलकर बना है, खोपड़ी से, पसलियों से, रीढ़ से और उरस्थि से। उरस्थि कहाँ होती है? जहाँ पसली सामने की तरफ जुड़ी होती है, बिल्कुल सामने। इसके सामने क्या होगी? उरस्थि। इसके बाद अगर उपांग कंकाल की बात करते हैं तो उपांग कंकाल दो भागों से मिलकर बना हुआ। दो कौन कौन से भाग हैं इसके? तो ध्यान से सुनना, दो भाग होते हैं इसके। एक तो होती है हमारे पादों की अस्थियाँ, एक होती है हमारे पादों की अस्थियाँ, मतलब हमारे पैर और हाथ और पैर की अस्थियाँ। यानी एक तो होती है हमारे, इन्हें मैं इधर से अलग से कर देता हूँ, ठीक। एक तो होती है हमारे पादों की अस्थियाँ, पैरों की, पादों की अस्थियाँ, पैरों की अस्थियाँ, और एक होती है मेखलाएं, मेखलाएं, मेखलाएं। तो पादों की अस्थियाँ कितनी होती हैं? तो आप बताओगे पैदों की अस्थियाँ होती हैं 120। और मेखलाएं में कितनी होती हैं? तो आप बताओगे मेखलाएं होती हैं छः, तभी तो 126 बैठेंगी। मेखलाएं कितनी होती हैं? छः। मैं इधर लिखता हूँ, देखो मैं इधर लिखता हूँ। अगर मैं बात करता हूँ 120 की तो 60 तो हमारे अग्र हाथ दोनों हाथों में होती हैं और 60 ही हमारे किस में होती हैं? पैरों में होती हैं। 60 ही हमारे पैरों में होती हैं। छः मेखलाओं में दो मेखलाएं होती हैं, एक होती है अंश मेखला, एक होती है श्रोणी मेखला। अंश मेखला जोड़ने वालों को कहते हैं, क्या कहते हैं? जोड़ने वालों को। ऐसे ही श्रोणी मेखला। तो हमारी दोनों जो हाथ हैं, इन दोनों हाथों को ये जो कंधे वाला हिस्सा है, इसमें दो अस्थि तो सामने होती हैं, ये वाली हौसली वाली, और दो होती हैं पीछे स्कंद अस्थि। तो टोटल मिला के ये चार अस्थि होती है, यानी अंश मेखला में चार, एक श्रोणी मेखला होती है जो नीचे हमारे पैरों को जोड़ती है हमारे कूल्हे से, इसमें होती हैं दो अस्थि, है ना। कितनी अस्थियाँ होती हैं? दो अस्थि। तो टोटल मिला के छः हो जाती है किसमें? उपांग कंकाल, इसमें मेखलाओं में, मेखलाओं में छः कितनी? छः। अगर हम बात करें बच्चे पादों की अस्थियाँ यानी कि दोनों हाथ और दोनों पैर मिलाकर 120। बात चल रही है किसकी? अक्षय कंकाल की। इधर देखो अक्षय कंकाल में 80 अस्थियाँ होती हैं, खोपड़ी में 29, पसलियों में 24, रीढ़ मेरुदंड में 26 और अस्थि होती है एक। टोटल जोड़ोगे 80 और इधर जोड़ोगे टोटल 126। पैरों के हम गिनते हैं आगे चल के, जैसे हाथ, अगर हाथ की मैं बात करता हूँ तो यहाँ कौन सी होती है? ह्यूमरस। रेडियल और अल्ना कहाँ होती है बच्चे? यहाँ। और हमारी जो ये ये वाला जो हिस्सा है इसको कहते हैं कलाई की अस्थियाँ, कलाई की अस्थियाँ जिन्हें बोला जाता है कार्पिलस। कार्पिलस में कितनी होती हैं? आठ। ये हमारा पंजा वाला जो हिस्सा होता है, ये वाला पंजा इन्हें कहते हैं मेटाकार्पलस। मेटाकार्पलस में होती है पाँच, एक उंगली के अंदर तीन होती है और दो होती हैं अंगूठे के अंदर। ठीक, तो टोटल मिलाकर एक हाथ में कितनी हो जाती हैं? तीस, तो दूसरे हाथ में भी तीस, ऐसी पैर में होती है। अगर फीमर के बारे में पूछ लें तो जांग वाली अस्थि होती है फीमर। फीमर कहाँ की होती है? जांग की। जैसे सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है हमारी? तो सबसे छोटी जो अस्थि होती है वो स्टेपिज होती है। तो सबसे बड़ी अस्थि कौन सी होती है? फीमर होती है। कौन सी होती है? फीमर। कौन सी होती है? फीमर। हमारा दांत का इनेमल सबसे कठोर भाग है, जबड़ा हमारा सबसे मजबूत होता है। तो इस साइंस में हम सब कुछ पढ़ते हैं कंकाल में, जब मानव कंकाल की बात करते हैं, है ना, जब हम साइंस में पढ़ेंगे तो उसमें जानेंगे कि कैसे मानव कंकाल का निर्माण होता है, कैसे इनमें सेल्स वर्क करती हैं, आगे ये सब कुछ हम इसमें पढ़ने वाले हैं। ठीक है, आज की प्रश्न क्या था इसमें? इसमें पूछा था कि इनकस लिखा हुआ है, इनकस मनुष्य के किस अंग में पाई जाने वाली अस्थि है? तो आप बताओगे मनुष्य के कान में पाई जाने वाली अस्थि है। तीन प्रमुख अस्थियां कान की, इनकस, मैलियस और स्टेपिज। इनकस दो, मैलियस भी दो, स्टेपिज दो, एक कान में एक, तो स्टेपिज हमारे कान के अंदर दोनों कानों में मिलाकर कितनी हो जाती हैं? दो हो जाती है। तो दूसरा प्रश्न भी आपका हल होता। क्या पूछ रहा था? मैं फिर कह रहा हूँ इनकस अस्थि बार बार पूछी जाती है, मैलियस या बच्चे स्टेपिज। ठीक, स्टेपिज सबसे छोटी और फीमर हमारी सबसे बड़ी। मानव कंकाल में 206, दो भागों में कंकाल को बांटा जाता, अक्षय कंकाल और उपांग कंकाल। इसके बाद अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न क्या कहता है? भारतीय संविधान, अच्छा संविधान का प्रश्न है, तो संविधान का प्रश्न क्या कह रहा है? भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस न्याय की बात नहीं की गई है? न्याय की बात सामाजिक, आर्थिक अवसर और राजनीति। तो न्याय की बात नहीं की गई, आपको ये बताना, देखना जरा ध्यान से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना जो हमारी उद्देशिका है उसमें किस, है ना, प्रस्तावना में न्याय की बात नहीं करी गई है। तो कितने न्याय बताए गए हैं? तीन। कौन कौन से हैं? सामाजिक, आर्थिक और राजनीति। तो इसका आंसर तो है बच्चे क्या? अवसर। अवसर की तो क्या है? अवसर की तो है समानता, यानी कि समता, है ना। तो ध्यान से सुनना, अवसर की तो क्या है? अवसर व प्रतिष्ठा की समानता। अगर आपसे पूछा जाए कितने न्याय हैं तो आप बताओगे भारतीय संविधान की प्रस्तावना में तीन न्याय की बात करी गई है। कौन कौन से न्याय हैं? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। ठीक, अवसर प्लस प्रतिष्ठा, अवसर प्लस प्रतिष्ठा की क्या है? समानता। क्या है? समानता। क्या है बच्चों? समानता। ठीक, आगे देखो जरा ध्यान से सुनना। और क्या पूछ सकता है? स्वतंत्रता कितनी है? स्वतंत्रता भारतीय संविधान की प्रस्तावना में स्वतंत्रता कितनी स्वतंत्रता की बात करी गई है? तो पांच स्वतंत्रता की बात करी गई है। कौन कौन सी? तो आप बताओगे स्वतंत्रता, पाँच स्वतंत्रता हैं, जैसे विश्वास विश्वास, अभिव्यक्ति अभिव्यक्ति, ठीक, धर्म, उपासना ना, विश्वास, धर्म, विश्वास, अभिव्यक्ति, धर्म, उपासना, इन सब की क्या करी गई है? पाँच प्रकार की स्वतंत्रता है। तो पाँच प्रकार की स्वतंत्रता में आपसे पूछा जाता कि बताओ कितने प्रकार की स्वतंत्रता बताई गई है, तो आप बता सकते हो पाँच पर, पाँच प्रकार की स्वतंत्रता है, जिसमें विचार भी है, अभिव्यक्ति भी है, है ना। तो चार तो मैंने लिख दिया, एक विचार और लिख लेना, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता, यानी विचार की भी हमें क्या दी गई है श्वेत। ये बात चल रही है किसकी? प्रस्तावना के अंदर। किसकी? प्रस्तावना के अंदर, जो हमारा उद्देश्य है, जो हमारा उद्देशिका है या जो हमारा प्रस्तावना है। प्रश्न आता क्या प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है, तो आप कह सकते हो संशोधन हो सकता है। जैसे एक केस आता है बेरूबारी केस, एक केस आता है बच्चे बेरूबारी केस, बेरूबारी केस, बेरूबारी केस आया 1960 में। कब आया? 1960 में। तो ये क्या कहता है कि प्रस्तावना में संशोधन नहीं हो सकता, प्रस्तावना, प्रस्तावना में संशोधन नहीं हो सकता, प्रस्तावना में संशोधन नहीं, मना करा गया इन्हीं के द्वारा, बेरूबारी केस 1960 में। लेकिन जब केशवानंद भारती केस आता, जब आता है केशवानंद भारती केस, केशवानंद भारती केस, तो उसमें कहा गया संविधान में संशोधन हो सकता है। ये केस आता है 1973 में, 1973 में। आपसे पूछा जाएगा, आपसे पूछा जाएगा, ध्यान से सुनना, आपसे क्या पूछेगा और इस पे प्रश्न में, तो प्रस्तावना के बारे में क्या संशोधन हुआ है? क्या हाँ संशोधन हुआ है। कितनी बार संशोधन हुआ है अभी तक? एक बार। बयालीसवां, बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ 1976 में, और इसमें कितने शब्द जोड़े गए तो आपको बताना है तीन शब्द जोड़े गए हैं। कितने? तीन शब्द, तीन शब्द जोड़े गए हैं। वो तीन शब्द कौन-कौन से हैं तो आप बताओगे? समाजवादी, इधर लिखता हूँ ना, तीन जो शब्द जोड़े गए हैं इधर ही लिख देता हूँ, चलो। समाजवादी, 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 पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, प्लस और अखंडता, और अखंडता, और अखंडता। तो आप समझ रहे होंगे ये तीन शब्द जोड़े गए, ये एक ही शब्द है और अखंडता, लेकिन हाँ आप एक ही शब्द समझ रहे हैं और अखंडता, पंथ निरपेक्ष और साथ में समाजवादी, ये तीन शब्द जोड़े गए। केवल प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ है। बेरूबारी केस कहता है कि प्रस्तावना में संशोधन नहीं हो सकता। केशवानंद भारती केस कहता है कि संविधान में संशोधन हो सकता है, सॉरी प्रस्तावना में संशोधन हो सकता है। और प्रस्तावना में एक बार संशोधन हुआ, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस में। और बयालीसवें संविधान संशोधन जब उन्नीस सौ छिहत्तर में जब हुआ तो इसमें तीन शब्द जोड़े गए, और अखंडता, पंथ निरपेक्ष और समाजवादी। जब हम प्रस्तावना को पढ़ते हैं तो उसमें समझते हैं कि प्रस्तावना क्या कहना चाहती है ना? हमारा दर्शन है, हमारे भारतीय संविधान का क्या है? दर्शन। और फिर सर पूछा जाएगा, बताओ भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? भारतीय संविधान की आत्मा, भारतीय संविधान की आत्मा, भारतीय संविधान की आत्मा तो किसको कहा जाता है? इसी को कहा जाता है भारतीय संविधान की आत्मा। किसको कहा जाता है? तो आप बताओगे भारतीय संविधान की आत्मा किसको कहते हैं? प्रस्तावना को। किसको कहते हैं बच्चे? प्रस्तावना को। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? तो प्रस्तावना में आप लिख लेना, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है ना। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न क्या कहता प्रश्न होगा ये, चलो ठीक है, क्या कह रहा है इस वाले प्रश्न को देखो जरा। प्रश्न कह रहा है इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना किसके द्वारा करी गई? तो आपको बताना है इलाहाबाद को प्रशस्ति लेख लिखा है वो किसने लिखा है? शूद्रक के द्वारा, शाप के द्वारा, बाणभट्ट के द्वारा, हरिसेन के द्वारा। तो आंसर आप सब जानते हैं, इसका आंसर होगा क्या? हरिसेन। क्या होगा? हरिसेन। हरिसेन किसके दरबार में रहते हैं? हरिसेन। तो आप बताओगे ये राजकवि हैं किसके? ये राजकवि हैं समुद्रगुप्त के। किसके? समुद्रगुप्त के। समुद्रगुप्त के। समुद्रगुप्त के क्या हैं ये? राजकवि हैं। कौन? हरिसेन। इन्हीं के द्वारा इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना करी गई है। किसकी? इलाहाबाद के प्रशस्ति लेख की रचना, है ना। ये जो इलाहाबाद का जो स्तंभ आपने सुना होगा कि इलाहाबाद का स्तंभ जिसे अकबर के द्वारा कौशाम्बी से लाया गया था, कहाँ? आप बताओगे इलाहाबाद के अंदर। कौशाम्बी में इसका निर्माण करवाया गया था किसके द्वारा? तो आप ये कहोगे अशोक के द्वारा। अशोक ने जब इसकी स्थापना करवाई तो उसके बाद इस पर लेख लिखवाया गया किसके द्वारा? समुद्रगुप्त के द्वारा। किसने लिखा है? हरिसेन ने। आगे जब हम मुगल वंश पढ़ते हैं तो मुगल वंश में हम जानते हैं कि हम पढ़ते हैं जहांगीर के बारे में, तो जहांगीर ने भी इस पर क्या करवाया था? लेख लिखवाया था। तो उसी के बारे में बात चलनी है कि इलाहाबाद का प्रशस्ति लेख किसके द्वारा लिखवाया गया, तो आप ये कहोगे किसके द्वारा? हरिसेन के द्वारा, जो राजकवि हैं किसके? समुद्रगुप्त के। समुद्रगुप्त से और भी प्रश्न आते हैं कि वीणा बजाते हुए किसको देखा गया? वीणा बजाते हुए, वीणा बजाते हुए, वीणा बजाते हुए उसकी मुद्रा पर, मतलब इन्हीं की मुद्रा पर, उसकी मुद्रा पर आप लिख लेना इसे ठीक करके, उसकी मुद्रा पर किसको देखा गया है बच्चे? तो आपका हो गया समुद्रगुप्त को। किसको? समुद्रगुप्त को। ध्यान से सुनना, प्रश्न पूछा जाता बताओ किसकी मुद्रा पर उसे वीणा बजाते हुए देखा गया, तो ये कौन है? समुद्रगुप्त। तो ध्यान से सुनना, वीणा सबसे पुरानी, हम ये कहना हमारा सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा? सबसे पुराना वाद्य यंत्र, सबसे पुराना वाद्य यंत्र, सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा हमारा? सबसे पुराना अगर वाद्य यंत्र पूछ रहे हैं तो आप क्या बताओगे? हमारा वीणा ही है, क्योंकि हमें समुद्रगुप्त को देखा है जो गुप्त वंश का एक राजा है। और भी प्रश्न आते हैं समुद्रगुप्त से, पूछा गया बताओ भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता? भारत का नेपोलियन, भारत का नेपोलियन। जब इतिहासकारों ने इसके बारे में पढ़ा तो इसको क्या कहा गया? भारत का नेपोलियन। इसको कहा गया भारत का नेपोलियन। किसको कहा गया? तो आप बताओगे किसको कहा जा रहा है? समुद्रगुप्त को। इसका ही राजकवि है कौन? हरिसेन, जो इसके दरबार में रहता है। तो इसको कहा जाता है समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन। इसी में लिखा है किसने? हरिसेन ने। हरिसेन कहता है कि इसने नौ राजा, नौ राजा और आर्यव्रत के यानी उत्तर वाले क्षेत्र के, आर्यव्रत के और प्लस बारह राजा इसने कहाँ के हराए थे? बारह राजा दक्षिणाव्रत के, बारह राजा दक्षिणा, दक्षिणाव्रत के। कहाँ के रहे? या दक्षिणापथ के, या दक्षिणा जो दक्षिण वाला क्षेत्र था उसके बारह राजा और नौ राजा हरा दिए थे। इसी प्रशस्ति लेख में लिखा गया है किसके द्वारा? हरिसेन के द्वारा। नौ राजा आर्यव्रत यानी उत्तर वाले क्षेत्र के हरा दिए थे। जिस कारण जब इसके इतिहास को पढ़ा गया तो इतिहासकारों ने इसे क्या कहकर पुकारा? भारत का नेपोलियन। बात कर रहे हैं किसकी? समुद्रगुप्त की। देखो शूद्रक, शूद्रक की एक पुस्तक बड़ी फेमस है जो आप सब जानते होंगे, मृच, है ना, मृच्छकटिकम। इनकी पुस्तक का नाम है मृच्छकटिकम, जिसमें एक गरीब ब्राह्मण और वैश्य के प्रेम के बारे में बताया गया है। साब, साब के बारे में आप सब जानते होंगे। साब कौन है? साब हैं ये राज ना, ये भी राजकवि हैं। किसके? ये भी राजकवि हैं। ध्यान से सुनना, साब किसका राजकवि है? तो आप कहोगे राज, राज साहब जो हैं ये राजकवि हैं किसके? तो आप कहोगे ये राजकवि हैं समुद्रगुप्त के बाद जो गद्दी पर बैठते हैं चंद्रगुप्त सेकंड। कौन? चंद्रगुप्त सेकंड, चंद्रगुप्त सेकंड है ना, जिन्हें सबसे प्रमुख विक्रमादित्य बताया गया चंद्रगुप्त सेकंड, उसी के राजकवि हैं कौन? साब। और प्रश्न बनाएगा चंद्रगुप्त सेकंड से, ध्यान से सुनना कि जब फाहियान भारत में आया था, फाहियान एक चीनी यात्री था फाहियान, किसके दरबार में भारत पहुंचा था बच्चे फाहियान? वो चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में। सबसे ज़्यादा विख्यात विक्रमादित्य कौन था? वो चंद्रगुप्त सेकंड था। समुद्रगुप्त के बाद है ना गद्दी पर बैठता है। नवरत्न किसके दरबार में रहते थे? चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में। कालिदास किसके दरबार में रहते थे? आप कहोगे चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में। यानी नौ रत्नों में जो नवरत्न थे उनमें जो प्रमुख थे वो कौन थे बच्चे? कालिदास थे, जो चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में रहते हैं। ठीक, तो प्रश्न क्या था? इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना किसके द्वारा करी गई है? तो आप बताओगे हरिसेन के द्वारा। अभी रह गए कौन? बाणभट्ट। इनका संबंध किससे है? तो आप बताओगे इनका संबंध है हर्षवर्धन से। हर्षवर्धन, हर्षवर्धन से। तो ये हर्षवर्धन के क्या है? दरबारी कवि है ना, हर्षवर्धन के दरबार में रहते हैं, हर्षवर्धन से संबंध है, हर्षवर्धन के दरबार में।
ठीक, हर्षवर्धन के दरबार में। समझ में आ रही है यहाँ तक बातें? तो मैंने कहा हरिसेन तो किसके राजकवि हैं, तो आप बताओगे समुद्रगुप्त के। बाणभट्ट किसके दरबार में है? हर्षवर्धन के में। साहब तो आप कहोगे ये राजकवि है चंद्रगुप्त के में। शूद्रक क्या लिखते हैं? मृच्छकटिकम। बहुत पूछी जाती है इनकी पुस्तक कि बताओ मृच्छकटिकम किसके द्वारा लिखी गई है, तो आप बताओगे शूद्रक के द्वारा। किसके द्वारा? शूद्रक के द्वारा। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। इसके बाद अगला प्रश्न क्या कहता है, अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है, देखो जरा ध्यान से, बढ़िया प्रश्न है, यूपी पुलिस में पूछे जाते हैं इस टाइप के प्रश्न। पूछ रहा है कि इनमें से किस देश की मुद्रा दिनार नहीं है, मतलब किन्हीं तीनों की तो दिनार है लेकिन एक की बच्चे दिनार नहीं है। आपको बताना है कि इनमें से किसकी मुद्रा दिनार नहीं है। देखो जरा, तो संयुक्त अरब अमीरात, कुवैत, बहरीन और इराक है ना, बहरीन, तो इन तीनों की तो बच्चे क्या है? दिनार। इन तीनों की क्या है? दिनार है। और एक है ऑप्शन में कौन? संयुक्त अरब अमीरात, यूएई की है ना। यूएई की मुद्रा क्या है? तो इनकी मुद्रा है है ना, दिरहम। इसकी मुद्रा क्या है बच्चे? दिरहम। इसकी मुद्रा क्या है? दिरहम है। ध्यान से सुनना, मैंने कहा कि संयुक्त अरब अमीरात की मुद्रा दिनार नहीं है, इन तीनों की। पूछा कुवैत की मुद्रा क्या है? दिनार। आप बताओगे बहरीन, बहरीन की क्या है? दिनार। इराक की क्या है? दिनार। संयुक्त अरब अमीरात की क्या है? तो आप बताओगे दिरहम है। क्या है? दिरहम। ऐसे ही पूछ ले, बताओ रुपया किस किस की मुद्रा है। बच्चे आपसे पूछ ले रुपया किस किस की मुद्रा है, तो पहले तो ये लिख लेना, इनकी क्या बताइए बच्चे, अभी मैंने फिर से लिख लेना, दिरहम, दिरहम। तो आंसर भी इसका क्या होगा बच्चे? यही होगा संयुक्त अरब अमीरात। यानी इन तीनों की मुद्रा क्या है, तो आप बताओगे इनकी क्या है? दिनार। इनकी दिनार। जैसा आपसे पूछ ले, मैंने कहा रुपया मुद्रा पूछ ले, रुपया किस किस की मुद्रा है रुपया, तो आप बताओगे एक तो अपना भारत है जिसकी मुद्रा क्या है? रुपया। क्या कोई भारत का पड़ोसी देश भी है? आप बताओगे हाँ, एक पड़ोसी देश है पाकिस्तान। क्या और भी देश है? आप बताओगे हाँ, श्रीलंका। श्रीलंका की भी मुद्रा क्या है? आप बताओगे रुपया। आप देखोगे और भी पड़ोसी देश है जो समुद्री पड़ोसी देश है जिससे विवाद चला हुआ है, मालदीव। इसकी भी मुद्रा क्या है? रुपया। क्या है? रुपया। क्या और भी देश है? हाँ और भी देश है, जैसे सेशल्स आपसे पूछेगा, सेशल्स की मुद्रा क्या है, तो आप बताओगे इसकी भी मुद्रा क्या है? रुपया है। ठीक है, और ऐसे ही रुपये बोला जाता है इंडोनेशिया की मुद्रा को भी, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की मुद्रा भी क्या है? रुपया है। भारत के पड़ोसी देशों की बात कर रहे हैं, है ना, पड़ोसी देशों की बात करते हैं। जैसे अगर हम बात करें बांग्लादेश की, आपसे पूछ सकता है बांग्लादेश की मुद्रा, बांग्लादेश की मुद्रा, तो आप बताओगे बांग्लादेश की मुद्रा क्या है, तो आप बताओगे बच्चे टका। क्या है? टका। आपसे पूछ ले पड़ोसी देशों में म्यांमार की, म्यांमार की मुद्रा क्या है, तो आप कहोगे म्यांमार की जो मुद्रा है, म्यांमार की मुद्रा है, आप ये कहोगे कयात। म्यांमार में क्या चलता है? कयात चलता है। क्या चलता है? कयात। इसके बाद अगर आपसे पूछ लिया जाए, अगर आपसे पूछ लिया जाए भारत के पड़ोसी में भूटान की क्या मुद्रा है, भूटान, भूटान की अगर मुद्रा आपसे पूछ ली जाए तो आप बताओगे न्यूगुलट्रॉन चलता, न्यूगुलट्रम चलता है। यहाँ क्या चलता है? नगुल ट्रम चलता है। ये गै बनी हुई है, फिर नीचे को वो है न्यूगुल ट्रम कहाँ चलता है बच्चे? इसी में चलता है। किसमें? भूटान में। और पड़ोसी देश कौन सा होगा? म्यांमार होगा, बांग्लादेश होगा, भूटान होगा, है ना। अगर आपसे पूछ ले ब्रिटेन में क्या चलता है बच्चे, ब्रिटेन में, तो आप क्या बताओगे? ब्रिटेन में, ब्रिटेन में क्या चलता है तो आप बताओगे वहाँ चलता है पाउंड। क्या चलता है? पाउंड। आपसे पूछ ले अमेरिका में क्या चलता है, अमेरिका, अमेरिका तो अमेरिकी डॉलर चलता है, अमेरिकी डॉलर। यहाँ की मुद्रा क्या है तो आप बताओगे अमेरिकी डॉलर। ठीक है, देखो ईरान में पूछ ले, ईरान और सऊदी अरब में, ईरान और Saudi Arab, Iran plus Saudi Arab में, तो आप बताओ ईरान और सऊदी अरब में क्या चलता है? बहुत पूछा जाता है ईरान और सऊदी अरब में, यहाँ चलता है बच्चे रियाल, ईरान सऊदी अरब और यमन में। और अगर पूछ ले साथ में यमन, यमन, यमन में क्या चलता है तो यहाँ चलता है इन तीनों में रियाल। और में भी चलता है, ऐसा नहीं है कि देखो दिनार औरों में भी चलता है ना रियाल। ये बस तुम्हें वो याद करने हैं जो आपसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। रियाल सबसे ज़्यादा भारत के पड़ोसी देश, भारत के पड़ोसी देश में क्या क्या चलता है। ठीक है, तो ध्यान से सुनना, है ना। प्रश्न पूछा था इसने, इनमें से किस देश की मुद्रा दिनार नहीं है, तो इन तीनों की तो दिनार है, लेकिन संयुक्त अरब अमीरात की क्या है? दिरहम है। रुपया भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, मालदीव, सेशल्स, इंडोनेशिया, मॉरिशस में भी चलता है, ब्रिटेन में पाउंड चलता है, अमेरिका में डॉलर चलता है, बांग्लादेश में टका चलता है, म्यांमार में कयात, भूटान में नुगुल ट्रम चलता है, और दिनार है ना ईरान, सऊदी अरब, यमन में क्या चलता है, है ना। हाँ, तो हम पढ़ेंगे रियाल के बारे में, क्या चलता है रियाल। और भी पूछ सकता है, और भी ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो आप इतने याद कर लोगे, ये भी बहुत है आज के प्रैक्टिस सेट के लिए। इसके बाद अगला प्रश्न क्या बनता है, मुद्रा वाला प्रश्न होगा। देखें क्या कह रहा है बच्चे, ये फिजिक्स का प्रश्न है, पूछा गया है किसी वस्तु को अधिकतम दूरी पर फेंकने के लिए कितने डिग्री के कोण पर फेंका जाना चाहिए। अधिकतम दूरी कह रहा है कि अधिकतम दूरी पर फेंकने के लिए किसी वस्तु को कितने डिग्री पर फेंका जाना चाहिए। ऑप्शन में दे रखे हैं 90 डिग्री, 45 डिग्री, 0 डिग्री या 60 डिग्री। मतलब जैसा आप कोई पत्थर लेते हैं, उस पत्थर को अधिकतम दूरी पर फेंकना, जैसे नीरज चोपड़ा भाले को फेंकते हैं तो वो अधिकतम दूरी पर कैसे फेंक सकते हैं, कितने डिग्री का कोण बनाकर फेंकें। मैंने कहा अधिकतम दूरी कह रहा है, एक पूछता अधिकतम ऊंचाई पर फेंकने के लिए और अधिकतम दूरी पर, दोनों प्रश्न अलग अलग हैं। जब अधिकतम दूरी पर कहेगा तो आपको लगाना है 45 डिग्री के कोण पर। किस पर? 45 डिग्री के कोण पर। अगर कह दे अधिकतम ऊंचाई के लिए, क्या अधिकतम ऊंचाई पर वस्तु को फेंकना है, अधिकतम ऊंचाई, अधिकतम ऊंचाई पर हमें फेंकना है, अधिकतम ऊंचाई पर, अधिकतम ऊंचाई पर फेंकना है तो आप क्या कहोगे, अधिकतम ऊंचाई के लिए 90 डिग्री पर फेंकना चाहिए। किस पर? 90 डिग्री पर, 90 डिग्री पर। बात समझ में आ रही है? मतलब अगर वस्तु को अत्यधिक ऊंचाई पर फेंकना है तो 90 डिग्री और अत्यधिक दूर फेंकना है तो 45 डिग्री के कोण पर। किस पर? 45 डिग्री के कोण पर।
किस पर बच्चे? पैंतालीस में पूछा गया है अत्यधिक दूरी पर फेंकने के लिए। अत्यधिक दूरी पर फेंकने के लिए तो आप बताओगे 45 डिग्री के कोण पर। उसके बाद और क्या आ सकता है? तो ये कुछ समय बाद सारी वस्तुएँ कहाँ गिर जाएँगी? पृथ्वी पर गिर जाएँगी। क्यों? क्योंकि पृथ्वी अपनी तरफ़ क्या करती है? वस्तुओं को खींचती है। किसके कारण? गुरुत्वीय त्वरण के कारण, यानी कि छोटी जी के कारण। आपने सुना होगा जी के बारे में। जी जी के बारे में। तो जी की वैल्यू कितनी होती है? 9.8 कितनी होती है? 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, है ना? ये गुरुत्वीय त्वरण होता है, इसलिए इसका जो फॉर्मूला बनता है या इसका जो वैल्यू आती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आती है, ठीक है। एक जी और होती है, आपने सुना होगा जी बड़ा, ये तो गुरुत्वीय त्वरण है, एक जी बड़ी वाली आती है बच्चे, उसकी वैल्यू होती है छः पॉइंट छः सात गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह newton metre square, newton metre square और बटे नीचे होता है किलोग्राम का स्क्वायर, ठीक। ये बड़ी वाली जी इसे कहते हैं गुरुत्वीय हाँ, गुरुत्वाकर्षण नियतांक, इसे कहते हैं गुरुत्वाकर्षण नियतांक। इसको क्या बोला जाता है? गुरुत्वाकर्षण नियतांक, है ना। पूरे यूनिवर्स में, पूरे ब्रह्मांड में इसकी वैल्यू सदैव सदा कैसी रहेगी बच्चे? कैसी रहेगी? सदैव समान रहने वाली है। कैसी रहने वाली है? सदैव समान। जी की वैल्यू बदलती है, जी की वैल्यू बदलती है, क्योंकि इसी जी के कारण वो पत्थर एक समय बाद नीचे गिर जाएगा, अत्यधिक ऊंचाई तक तो जाएगा फिर नीचे गिर जाएगा, अत्यधिक दूरी तक तो जाएगा फिर नीचे गिर जाएगा। प्रश्न पूछेगा इस जी के बारे में, अगर और भी पूछा जाए, अगर और भी कोई प्रश्न इस जी के बारे में बच्चे आपसे पूछा जाता तो ध्यान से सुनना। क्या पूछा जा सकता? मान लो कि ये अर्थ है, ये क्या है? अर्थ है, अर्थ दिख रहा होगा आपको बच्चे, अर्थ है ये। आपसे पूछा जाएगा कि बताओ जी का मैक्सिमम वैल्यू कहाँ होती है, जी की मैक्सिमम वैल्यू। तो आपसे पूछा जाएगा जी की मैक्सिमम वैल्यू आपको बतानी है, तो आप क्या बताओगे? ये होते हैं बच्चे ध्रुव, एक ध्रुव ये है और नीचे एक ध्रुव ये होता है, ठीक। अगर हम इसके बीच में एक रेखा खींचते हैं, अगर इसके बीच में एक लाइन खींचते हैं, जैसे इस पर एक लाइन खींची जाती है, आपको नहीं दिख रहा होगा, एक लाइन खींची जाती है इसके बीचों बीच, यहाँ पृथ्वी के यहाँ, ठीक, एक लाइन खींची जाती है, तो इस लाइन को किस नाम से जानते हैं? इक्वेटर के नाम से। इसी को कहते हैं विषुवत रेखा, इसको कहते हैं विषुवत रेखा। यहाँ से कैसे कैसे प्रश्न बनते हैं उन्हें मैं बताता हूँ आपको। विषुवत रेखा, इसी को क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा, इसी को कहते हैं भूमध्य रेखा, इंग्लिश में कहते हैं इसे इक्वेटर। ये दो पोल होते हैं, ऊपर वाले को नॉर्थ पोल कहते हैं और नीचे वाले को साउथ पोल कहते हैं। अर्थ है बीच में इसके क्या होता है बच्चे? केंद्र होता है, सेंटर होता है। यानी जैसे हमारा हाथ में एक पृथ्वी है, ये मान लो कि पृथ्वी है, इसके बीच में क्या होगा? उसका सेंटर होगा, है ना। उसके चारों तरफ ऐसे बाहर की तरफ क्या है उसका विषुवत रेखा, और दोनों ऊपर वाले पॉइंटों पे क्या है उसके ध्रुव। आपसे पूछेगा बताओ जी का मान, जी का मान, इस छोटी जी की बात चलिए, जी का मान जी का मान अधिकतम कहाँ होता है? अधिकतम, अधिकतम हम लिख सकते हैं मैक्सिमम कहाँ होगा? मैक्सिमम। तो आप बताओगे ध्रुवों पर, यानी ये जो ध्रुव दिख रहा है आपको, एक ध्रुव नहीं दोनों ध्रुवों पर, ध्रुवों पर अधिकतम होता है। कहाँ? ध्रुवों पर। मैक्सिमम कहाँ होगा? ध्रुवों पर। और कम कहाँ होगा? जी की वैल्यू, जी की वैल्यू कम, मिनिमम कहाँ होगी? यानी कि मिनिमम कहाँ होगी? तो मिनिमम आप बताओगे इस विषुवत रेखा पर। कहाँ? विषुवत रेखा पर। कहाँ होगी मिनिमम? तो आप बताओगे इस विषुवत रेखा पर। इस विषुवत रेखा पर क्या होता है? मिनिमम। जी की वैल्यू कहाँ जीरो होती है? जहाँ भारहीनता आपको नजर आएगी तो वो जीरो होती है कहाँ? इस वाले केंद्र पर, इस वाले बच्चे केंद्र पर। तो मैंने कहा इस जी की वैल्यू के कारण प्रत्येक वस्तु नीचे की तरफ खींची चली जाती है, क्योंकि पृथ्वी अपनी तरफ को वस्तुओं को खींचती है। उसकी वैल्यू होती है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। प्रश्न था अत्यधिक दूर फेंकना है तो आप बताओगे 45 डिग्री पर फेंको, अत्यधिक ऊंचा फेंकना है तो आप 90 डिग्री पर फेंको। एक जी होती है ये बड़ी वाली, इसकी वैल्यू पूरे यूनिवर्स में समान रहती है, इक्वल रहती है, कभी नहीं बदलती। इसकी वैल्यू होती है छः पॉइंट छः सात गुणा दस की पावर माइनस ग्यारह न्यूटन मीटर स्क्वायर, नीचे लिखा हुआ किलोग्राम का स्क्वायर। ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं कैसे फॉर्मूला बनता। गुरुत्वाकर्षण नियतांक बोलते हैं इसे। मैंने कहा कि विषुवत रेखा पर मिनिमम होगा इस छोटी जी का मान, क्योंकि बड़ी का तो कभी बदलता ही नहीं है, छोटी जी का मान। अधिकतम कहाँ होगा? ध्रुवों पर अधिकतम होगा। प्रश्न पूछा जाता है, बताओ अगर हम पृथ्वी से ऊपर जाते हैं तो अगर हम कहें कि पृथ्वी से हमें कहाँ जाना है? ऊपर जाना है, हमें पृथ्वी से ऊपर जाना है। पृथ्वी से ऊपर जाने का मतलब ऐसे ऊपर जाएंगे, और या पृथ्वी से नीचे आते हैं, या पृथ्वी से नीचे आते हैं, तो जी के मान पे क्या प्रभाव पड़ता? तो आप बताओगे जी का मान यहाँ भी घटेगा जब नीचे आएंगे, और सॉरी ऊपर जाएंगे तब भी जी का मान घटता है, और जी का मान नीचे आएंगे तब भी घटता है ना। तो जी का मान प्रत्येक स्थान पर बदलता रहता है, जी का मान बदलता रहता है। जैसे हम बात करते हैं चंद्रमा का, चंद्रमा का जो जी का मान है वो पृथ्वी के जी के मान से एक बटे छः है। तो इस जी के कारण द्रव्यमान क्या होता है? इक्वल होता है, है ना, क्योंकि द्रव्यमान नहीं बदलता। पूछता ना एक प्रश्न आता कि बताओ चंद्रमा पर जाने पर क्या नहीं बदलता, तो भार तो बदलता रहता है इसी जी के कारण, लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलता। तो ध्यान से सुनना, प्रश्न क्या था, पहले प्रश्न पाओ दोबारा। कह रहा कि अधिकतम दूरी पे फेंकने के लिए 45 डिग्री, और मैंने एक साथ में लिखा अधिकतम ऊंचाई पे फेंकने के लिए 90 डिग्री। जी का मान मैक्सिमम होता है ध्रुवों पर, मिनिमम होता है विषुवत रेखा पे, जीरो नहीं मिनिमम। और जीरो होगा जी बराबर, यानी कि वहाँ लिखा हुआ है जीरो जीरो होगा इसके केंद्र पर, इसे कहते हैं इसका केंद्र, क्या कहते हैं इसके केंद्र पर। और ये नीचे बच्चे कौन सा साउथ पोल है, साउथ पोल। जी का मान नीचे जाने पर भी घटता है और जी का मान पृथ्वी से दूर जाएंगे तब भी घटेगा। यहाँ तक बात समझ में आ रही है ना। ये प्रश्न था फिजिक्स का। देखो जरा अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है बच्चे आपका इकोनॉमिक्स का है ना। सकल राष्ट्रीय उत्पाद जीडीपी सबसे अधिक योगदान किस क्षेत्र, यानी जीडीपी में सबसे अधिक योगदान किस क्षेत्र का है। तीन क्षेत्र होते हैं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र, तृतीय क्षेत्र, तीनों या इनमें से कोई नहीं है ना, एक ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। सबसे अधिक पैसा अगर हम कहें हमारे देश में, जैसे आप ये मानो हमारे देश के अंदर सबसे अधिक पैसा किस क्षेत्र से आता, क्या आपके घर में तीन जने हैं, यानी तीन भाइयाँ कमाने वाले, एक तो सरकारी नौकरी कर रहा है, यानी सरकारी किसी पद पर है, एक गाँव में खेती बाड़ी कर रहा है और एक अपने उद्योग में लगा हुआ है। ऐसे ही तीन क्षेत्र हैं, एक तो है प्राइमरी क्षेत्र, है ना, प्राइमरी क्षेत्र जिसे हम कहते हैं, ये है हमारा प्रकृति यानी कि कृषि से जुड़ा हुआ। ये किससे जुड़ा हुआ है? कृषि से, है ना। इसमें कौन कौन से आते हैं? वानिकी आती है, क्या? वानिकी, कृषि इसी में आती है, वानिकी इसी में आती है, साथ में मत्स्य पालन, मत्स्य पालन इसी में आता है। क्या? मत्स्य पालन। इसी में क्या आता है? पशुपालन। इसी में क्या आता है? पशुपालन। आप कहोगे इसी में क्या आता है? पशुपालन। द्वितीय क्षेत्र में आते हैं उद्योग, द्वितीय क्षेत्र में आते हैं उद्योग, द्वितीय क्षेत्र में आते हैं उद्योग। विनिर्माण आपसे पूछेगा, विनिर्माण किसमें आते हैं? इसी में आते हैं विनिर्माण, यानी औद्योगिक क्षेत्र कहते हैं। तृतीय क्षेत्र में आते हैं सेवा, तृतीय क्षेत्र में आते हैं सेवा क्षेत्र, है ना, सेवाएँ जैसे परिवहन, जैसे परिवहन, रेलगाड़ी इसी में आए ना, रेलगाड़ी, बस, ये जितनी भी हम सेवा प्रदान करते हैं, प्लस बैंकिंग, प्लस बैंकिंग, और क्या आएँगे? प्लस बैंकिंग। बैंकिंग के साथ हम कह सकते हैं और सेवाएँ, जैसे सरकारी और सेवाएँ हो सकती हैं, सरकारी सेवा, जैसा आप सरकारी नौकरी पे है ना, जितनी भी सेवाएँ हैं सब किसी में आती है बच्चे, इसी में तृतीय क्षेत्र में। प्रश्न है कि बताओ जीडीपी में सबसे अधिक पैसा किस क्षेत्र से आता है, तो आप बताओगे इसी तृतीय क्षेत्र से सबसे अधिक पैसा आता है, इसी तृतीय क्षेत्र से। ठीक, दूसरे नंबर पर आता है किससे? द्वितीय क्षेत्र से, और तीसरे नंबर पर आता है किससे? प्राइमरी क्षेत्र से। यानी पहला नंबर ये है, दूसरा नंबर ये है और तीसरा नंबर ये है। सबसे अधिक पैसा तृतीय क्षेत्र से, सेवा क्षेत्र से सबसे अधिक पैसा आता। भारत में जीडीपी में सबसे अधिक अगर योगदान है तो वो किसका है? सेवा क्षेत्र का। दूसरे नंबर पर किसका योगदान है? औद्योगिक क्षेत्र का। और तीसरे नंबर पर कृषि, वानिकी या मत्स्य पालन, पशुपालन के अंदर जो ये पहला वाला क्षेत्र आता है इसी में। अब जरा ध्यान से समझो, प्रश्न पूछ ले कि इन तीनों में से, इन तीनों में से सबसे अधिक जो रोजगार प्रदान होता है या सबसे अधिक जो रोजगार मिलता है या सबसे अधिक जो लोग लगे हुए हैं वो किस क्षेत्र में लगे हुए हैं, है ना, जो काम करने वाले हैं वो सब हम ये कहेंगे प्राइमरी क्षेत्र में। किस में लगे हुए हैं? प्राइमरी क्षेत्र में। सबसे अधिक रोजगार, सबसे ऐसे लिखना ना, सबसे अधिक जनसंख्या, सबसे अधिक जनसंख्या इसी में लगी है सबसे अधिक जनसंख्या। ठीक है, काम करने वाले जो लोग लगे हुए हैं सबसे अधिक इसी में लगे हुए हैं। तो तीनों प्रश्नों में समझ में आ रही है तीनों की बात। तो प्राइमरी क्षेत्र कृषि, वानिकी, मत्स्य पालन, पशुपालन, औद्योगिक है ना, विनिर्माण उद्योग सब आते हैं। तृतीय क्षेत्र में सेवा, परिवहन, अन्य सरकारी बैंकिंग सब किसमें आते हैं बच्चे? तृतीय क्षेत्र में। ठीक है, आगे देखो, आगे क्या कह रहा प्रश्न है, भारत का मार्टिन लूथर किंग किसे कहा जाता है? मार्टिन लूथर किंग किसको कहते हैं? तो ऑप्शन दयानंद सरस्वती, राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद और साथ में सर सैयद अहमद खान। तो आप ऑप्शन का ऑप्शन देखें और इसका जवाब बच्चे बता सकते हैं।
देखो तो इसका सही जवाब क्या होगा? दयानंद सरस्वती। सही जवाब क्या होगा? दयानंद सरस्वती। क्या और भी प्रश्न बन सकते हैं दयानंद सरस्वती से? हाँ बन सकते हैं दयानंद सरस्वती से। इनके बचपन का नाम पूछेगा, अगर इनका आपसे बचपन का नाम पूछ ले तो इनका बचपन का नाम क्या था? तो आप बताओगे मूल शंकर इनके बचपन का नाम था। क्या? मूल शंकर। पूछा जाता बताओ मूल शंकर किसके बचपन का नाम था? तो दयानंद सरस्वती का। फिर दयानंद सरस्वती नाम किसने दिया था? तो आप लिखना इनको जो नाम दिया है, नाम क्या? दयानंद सरस्वती। इनके गुरु थे जिनका नाम था पूर्णानंद। पूर्णानंद ने इनको इनका नाम दिया है। किसका? दयानंद सरस्वती को। यानी मूल शंकर इनके बचपन का नाम है और दयानंद सरस्वती नाम दिया है इनको किसने? पूर्णानंद ने। इनके गुरु थे, प्रथम गुरु कौन थे ये? पूर्णानंद। दयानंद सरस्वती से और क्या प्रश्न बनता है? जन्म इनका कहाँ हुआ है? तो अगर इनका जन्म पूछ ले तो गुजरात में। इनका जन्म कहाँ होता है? गुजरात में। कहाँ गुजरात में? कहाँ होता है बच्चे? गुजरात में। तो प्रश्न क्या था पहले इसे समझो। मार्टिन लूथर किंग किसको कहा जाता? तो ऑप्शन तो समझ में आ गया दयानंद सरस्वती। जन्म कहाँ हो रहा है? गुजरात में। प्रश्न पूछेगा, बताओ इनकी पुस्तक आपसे पूछ सकता है, इनकी पुस्तक कौन सी थी जो इन्होंने खड़ी बोली में लिखी, पहली पुस्तक थी इनकी? तो आप कहोगे सत्यार्थ प्रकाश। इनकी पुस्तक का नाम क्या है? सत्यार्थ प्रकाश। इनकी पुस्तक का नाम क्या है? सत्यार्थ प्रकाश। सत्यार्थ प्रकाश किसमें लिखी गई है? खड़ी बोली में। किसमें लिखी गई है? खड़ी बोली में। और क्या पूछेगा? इनका नारा था बच्चे, वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने। प्रश्न पूछा जाएगा सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग, स्वराज शब्द का प्रयोग, स्वराज शब्द का प्रयोग किसके द्वारा करा गया? इन्हीं के द्वारा। स्वराज शब्द का प्रयोग किनके द्वारा करा गया था? इन्हीं के द्वारा। और क्या पूछेगा इनसे, दयानंद सरस्वती से, अजमेर में क्या हुई थी बच्चे इनकी मृत्यु? अजमेर में मृत्यु, अजमेर में मृत्यु हुई थी। और सबसे मेन प्रश्न आता है इनका, आपसे पूछेगा, आपसे पूछा जाएगा कि ये बताओ, आपसे प्रश्न पूछेगा आर्य समाज की स्थापना, आर्य समाज की स्थापना इन्हीं के द्वारा करी गई। स्थापना कब करी गई? 1875 में। बार बार डेट पूछी जाती है 1875 में, ठीक है, दयानंद सरस्वती के द्वारा। ये दयानंद सरस्वती के सारे प्रश्न जो आपसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। अगर मैं बात करूं, इन सब की बात करेंगे, जैसे राजा राममोहन राय के बारे में प्रश्न पूछा जा सकता है, भारत के, है ना, आधुनिक भारत का पिता किसे कहते हैं? राजा राममोहन राय को। नव भारत का तारा किसको कहते हैं? इन्हें मैं आगे आपको करा दूंगा किसी दिन, है ना, तो अभी आप बात कर लेना दयानंद सरस्वती के बारे में। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न है क्या।
अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणतम बिंदु किस नदी के किनारे स्थित है? सबसे दक्षिणतम बिंदु बताना है किसका? सिंधु घाटी सभ्यता का। ऑप्शन में रावी है ना, हिंडन, सतलज, इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है तो ऑप्शन मैं लिख देता हूँ इसके स्थान पर, है ना। ऑप्शन मैं लिख देता हूँ गोदावरी। क्या? गोदावरी। गोदावरी। तो इसका सही जवाब होगा बच्चे क्या? गोदावरी। ध्यान से सुनना, पूछ रहा है सिंधु घाटी सभ्यता का, भारत का नहीं, सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणतम बिंदु पूछ रहा है। तो आप क्या बताओगे किस नदी के किनारे है? गोदावरी के किनारे। देखना जरा ध्यान से। जैसे हम बात करते हैं कि चार प्रकार से सिंधु घाटी सभ्यता के चार स्थान हैं। पश्चिम में अलग मिले हैं, पूरब मतलब हम ये कहें ना सिंधु घाटी सभ्यता, हमसे पहले भी एक सभ्यता इस धरती पर रही है जिसको आप सब जानते हैं सिंधु घाटी सभ्यता के नाम से। उस सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे उत्तरी बिंदु, सबसे दक्षिणी बिंदु, सबसे पूर्वी और सबसे पश्चिमी बिंदु आपसे पूछता कि बताओ अंतिम बिंदु कहाँ तक इसके साक्ष्य मिले हैं। तो अगर मैं बात करता हूँ सबसे ऊपर वाले की बच्चे, आपसे पूछेगा सबसे उत्तरी, आपसे पूछा जाएगा सबसे पश्चिमी, आपसे पूछा जाएगा सबसे दक्षिणी। तो अगर मैं बात करता हूँ सबसे उत्तरी नॉर्थ में कौन सा है, तो आप बताओगे नॉर्थ में है सबसे ऊपर में मादा। क्या है? मादा। इसकी नदी भी पूछी जाती है तो मादा है चिनाब नदी के किनारे। किसके किनारे? चिनाब नदी के किनारे। अगर चिनाब नदी के किनारे तो आप सीधा कह सकते हो ये कहाँ होगा? जम्मू कश्मीर में। आगे देखो, ईस्ट में कौन सा पड़ता है? ईस्ट वाले में तो एक पड़ता है मेरठ के अंदर। कहाँ? मेरठ के अंदर। नाम है आलमगीरपुर। नाम क्या है? आलमगीरपुर। आलमगीरपुर मेरठ में है, आलमगीरपुर। और किस नदी के किनारे है तो आप बताओगे इसका जो पूर्वी बिंदु है जो अंतिम है वो हिंडन नदी के किनारे है। हिंडन किसकी सहायक नदी है तो आप बताओगे यमुना की सहायक नदी है। किसकी? यमुना की सहायक नदी है हिंडन, यमुना की सहायक नदी, यमुना की सहायक नदी। किसकी बात कर रहे हैं? हिंडन की। आगे देखें चिनाब, आगे इधर देखें, अगर हम बात करें पश्चिमी यानी कि वेस्ट, वेस्ट का जो अंतिम छोर मिला है वो मिला है कहाँ? तो आप बताओगे वेस्ट में। हम बात कर रहे हैं किसकी बच्चे? वेस्ट में। तो ये मिला है सूत कांगे डोर, जो अंतिम है सूत कांगे डोर, अंतिम है सूत कांगे डोर। कहाँ मिला है बच्चे? सूत कांगे डोर में। ये किस नदी के किनारे है? ये दासक नदी के किनारे है। कहाँ? दासक नदी के किनारे। और कहाँ देखने को मिलता है? ये पाकिस्तान में, पाकिस्तान के बलूचिस्तान में देखने को मिलता है। आप लिख देना पाकिस्तान। सबसे दक्षिणी की बात यहाँ प्रश्न में चल रही थी तो इसका नाम है दाइमाबाद। इसका नाम क्या है? दाइमाबाद। मैं लिख देता हूँ ठीक से, इसका नाम क्या है? दाइमाबाद।
दाइमाबाद। और किस नदी के किनारे है तो आप बताओगे गोदावरी। किस नदी के किनारे है? गोदावरी के किनारे। किसके? गोदावरी के किनारे। और आपसे पूछ ले ये कहाँ है तो आप बताओगे ये है महाराष्ट्र में। ये कहाँ है? महाराष्ट्र में। ये कहाँ पड़ता है बच्चे? महाराष्ट्र में। तो प्रश्न क्या था? सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे दक्षिणतम बिंदु बताना है, तो ये रहा दाइमाबाद गोदावरी में। सबसे पूर्वी बताना है आलमगीरपुर मेरठ में, और सबसे उत्तरी बताना है मादा चिनाब नदी के किनारे जम्मू कश्मीर में, और सबसे पश्चिमी बताना है तो आप बताओगे सूत कांगेडोर दासक नदी के किनारे कहाँ? आप बताओगे बलूचिस्तान पाकिस्तान में। क्या और भी प्रश्न बचा हुआ है कोई? एक बार देख लेते हैं बस। हाँ हाँ हाँ, इनमें से किसकी मुद्रा? बच्चे सारे प्रश्न हो गए आप कह रहा, जो भी आठ नौ दस जो भी प्रश्न हुए हों ये सारे प्रश्न थे जो मैंने आपको करा दिए। तो आपको कैसा लगा ये हमारा सेशन? ये रेगुलर आपका ऐसे ही चलता रहेगा, लगभग दस पंद्रह बीस प्रश्न रोजाना मैं आपको कराता रहूँगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही। ओके।